इस प्रॉब्लम में हमें तीन सिलेंडर दिए हुए हैं, तीनों का रेडियस और वेट अलग-अलग है। हमको बोल रहा है फाइंड ऑल द रिएक्शन, तो हमें रिएक्शन इसमें फाइंड आउट करनी है। तो रिएक्शन हमें कहाँ मिलती है? पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे। अगर ए सिलेंडर के लिए मैं पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट देखूँ तो एक तो वर्टिकल वॉल के साथ है और सेकंड नीचे वाले सिलेंडर के साथ है, तो यहाँ पे दो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है। अगर बी के लिए हम पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट देखें तो बी के लिए पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट तो एक ए सिलेंडर के साथ है, सेकंड इस वर्टिकल वॉल के साथ है और थर्ड पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट नीचे वाले सिलेंडर के साथ है। अगर सी के लिए मैं पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट देखूँ तो एक तो ऊपर वाले सिलेंडर के साथ है, एक इस वर्टिकल वॉल के साथ है और एक इस फ्लोर के साथ है। तो इन सारे पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे आपको रिएक्शन मिलेगी जिसका कि मैग्नीट्यूड हमको फाइंड आउट करना है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम पहले सिलेंडर ए का फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हैं। ए का ही क्यों बना रहे हैं? क्योंकि ए पे दो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है, मतलब दो अननोन है। हम क्या करेंगे, इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाने के बाद सिग्मा एच को जीरो करेंगे, सिग्मा we को जीरो करके दो इक्वेशन बना लेंगे और दो इक्वेशन से चूंकि दो ही अननोन की वैल्यू हम फाइंड आउट कर सकते हैं, इसलिए हम पहले ए का फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे। ए का फ्री बॉडी डायग्राम बनाने के लिए सबसे पहले हमने इसका वेट लगाया। कहां पे लगाया? इसके सीजी पे लगाया। कैसा लगाया? वर्टिकली डाउनवर्ड लगाया और इसका वेट आपको दिया है 40 न्यूटन। ए पे नीचे वाला सिलेंडर एक फोर्स लगाएगा। ये फोर्स कैसा लगेगा? नीचे वाले सिलेंडर के सीजी से चालू होगा और ऊपर वाले सिलेंडर के सीजी को जोड़ने वाली लाइन के अलोंग लगेगा। इसको मैंने नाम दिया है आर वन। ए पे इस सरफेस के परपेंडिकुलर भी एक नॉर्मल रिएक्शन लगेगा और ये नॉर्मल रिएक्शन कहां से पास होके जाएगा? इसके सीजी से पास होके जाएगा। देखिए सीजी से पास कर दिया, इसको मैंने नाम दे दिया आर टू। हमको देखिए आर वन का एंगल निकालना पड़ेगा यहां से। कौन सा एंगल? ये वाला एंगल थीटा निकालना पड़ेगा। इस थीटा को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना एक ट्रायंगल बना लेंगे। तो देखिए ये मैंने यहाँ पे अपना एक ट्रायंगल बना लिया। तो इस ट्रायंगल का ये जो एंगल आएगा यहाँ पे, ये इस थीटा के बराबर होगा। ये दोनों एंगल आपके बराबर क्यों होंगे? क्योंकि ये दोनों एंगल करस्पॉन्डिंग एंगल हैं। तो हमको इसके सेंटर से इसके सेंटर का डिस्टेंस मालूम है, इसका रेडियस प्लस इसका रेडियस। हमें अगर इस ट्रायंगल का बेस पता चल जाएगा तो हम कॉस थीटा लगा देंगे, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो ये वाला एंगल पता चल जाएगा, ये वाला एंगल इसके बराबर आएगा। तो देखिए हमने यहाँ पे एक लाइन खींच लेंगे और यहाँ पे एक लाइन खींच लेंगे। ये देखिए हमने ये दोनों तरफ का क्या करा, लाइन खींच ली। तो ये डिस्टेंस हमको मालूम है।
ये वाला डिस्टेंस इसके रेडियस के जितना है और इसका रेडियस दिया है बी का 120 mm, और इस ये जो डिस्टेंस है वो इसके रेडियस के जितना है और इसका रेडियस कितना दिया आपको 100 mm। टोटल कितना है 360। 360 में से 120 और 100 को माइनस कर देंगे तो ये वाला डिस्टेंस आपको मिल जाएगा। तो ये डिस्टेंस आपका कितना आएगा 140 mm। अब इस ट्रायंगल का बेस मिल गया और इसका हाइपोटेन्यूज हम क्या करेंगे, दोनों के रेडियस को हम जोड़ देंगे। तो कितना जोड़ेंगे, 100 प्लस 120 that is 220 mm इसका हाइपोटेन्यूज हो जाएगा। हमने कॉस थीटा लगाया। कॉस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। देखिए हमने लिखा cos theta is equal to 140 divided by 220, तो इससे थीटा की वैल्यू आ गई, थीटा आपका आ गया that is 50.47 degree. ये 50.47 है तो ये भी 50.47 डिग्री होगा। अब हम क्या करते हैं, अपने कंस्ट्रक्शन को हटा के ऊपर वाले सिलेंडर का फ्री बॉडी डायग्राम देखते हैं। तो ये देखिए आपको इस तरीके से नजर आएगा। आपको ये वाला एंगल मालूम है, that is 50.47 degree है। तो इसको मैं अलग से बना लेता हूं। देखिए अलग से हमने बनाया, ये R2 है, ये R1 है, ये वेट है और इसका एंगल हम ये वाला निकाल चुके हैं। ये एंगल कितना निकाला हमने, 50.47 डिग्री। अब ये तीनों फोर्स मिलके इस सिलेंडर को इक्विलिब्रियम में रखे हुए हैं, मतलब इन तीनों फोर्सेस के हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम जीरो आएगा। तो इनका हम क्या करेंगे, R1 के दो कंपोनेंट बना लिए, थीटा वाला साइड कॉस थीटा होता है, इसको हमने लिखा R1 cos 50.47। R1 का हमने दूसरा बनाया perpendicular to the given component, इसको हमने लिखा R1 sin 50.47। अब R1 को हमने हटा दिया। अब देखिए हम क्या कर रहे हैं, इनके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम जीरो कर रहे हैं। तो हॉरिजॉन्टल कौन से हैं, एक R2 है और एक R1 cos 50.47 है। तो हमने लिखा R2 minus R1 cos 50.47 equal to zero. अब हम इनके वर्टिकल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम कर रहे हैं। वर्टिकल में कितना लग रहा है, R1 sin 50.47 और 40 न्यूटन का। अब हम सिग्मा we को जीरो कर रहे हैं, ऊपर के डायरेक्शन में लगने वालों को पॉजिटिव लिखा, नीचे के डायरेक्शन में लगने वालों को निगेटिव लिखा, इक्वल टू जीरो कर दिया। इससे हमारे R1 की वैल्यू आ जाएगी 51.86 न्यूटन, R2 आपका आ जाएगा 33 न्यूटन। तो हमने R1 R2 निकाल लिया। अब बी सिलेंडर पे देखिए, यहाँ पे दो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है, दो अननोन है। इस पॉइंट पे तो आपको रिएक्शन मिल गया, ये वाला तो अब आपका बी पॉइंट के लिए नोन हो गया, और बी पे अब ये दोनों अननोन की वैल्यू हमको निकालना है। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम अब बी का फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे। तो बी पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले वेट लगा देंगे। ये देखिए हमने इसका वेट लगा दिया सीजी पर, कैसा लगाया, वर्टिकली डाउनवर्ड, ये वेट लग गया।
अब नीचे वाले सिलेंडर ने ऊपर पे आर वन लगाया तो ऊपर वाला भी नीचे पे आर वन लगाएगा। इन दोनों आर वन का क्या होगा, मैग्नीट्यूड बराबर रहेगा और डायरेक्शन क्या रहेगा, अपोजिट रहेगा। ये आर वन, ये आर वन कैसा लगेगा, दोनों सिलेंडर के सीजी को जोड़ने वाली लाइन के अलोंग लगेगा। ये एक स्ट्रेट लाइन है। तो अगर ऊपर वाले का एफबीडी बनाएँगे तो आर वन ऊपर वाले की ओर, अगर नीचे वाले का एफबीडी बनेगा तो आर वन नीचे वाले की ओर। अब देखिए हम क्या करें, इस आर वन का एंगल निकाल लें, कहां से, हॉरिजॉन्टल लाइन से निकाल लें, तो ये एंगल थीटा आएगा, ये थीटा है तो ये थीटा आएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये थीटा है तो ये थीटा आएगा। ये दोनों एंगल कैसे होंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल, और ये वाला और ये वाला एंगल कैसे होंगे, वर्टिकली अपोजिट एंगल होंगे। अब देखिए नीचे वाला सिलेंडर भी ऊपर वाले सिलेंडर पे फोर्स लगाएगा। ये देखिए नीचे वाला सिलेंडर ऊपर वाले सिलेंडर पे जो फोर्स लगा रहा है, ये फोर्स नीचे वाले सिलेंडर के सीजी से चालू हुआ और ऊपर वाले सिलेंडर के सीजी को जोड़ने वाली लाइन के अलोंग लगा। तो इसको हमने नाम दे दिया है that is are three. एक पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट आपको यहां पे भी नजर आ रहा है, ठीक है। ये आर थ्री का भी हम एंगल निकालेंगे, ये एंगल अल्फा हमको निकालना है। तो ये एंगल अल्फा निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक ट्रायंगल बना लेंगे। देखिए यहाँ पे हमने एक ट्रायंगल बनाया, ये देखिए हमने यहाँ पे ट्रायंगल बना लिया। तो ये अल्फा जो एंगल निकालना है वो इस अल्फा के बराबर होगा। ये दोनों एंगल आपके कैसे आएंगे, बराबर, क्योंकि ये दोनों एंगल कैसे हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल। तो देखिए इसके सेंटर से इसके सेंटर का डिस्टेंस आपको मालूम है, इसका रेडियस प्लस इसका रेडियस, इसका रेडियस हमको मालूम है ये कितना आपका 120, और सी का रेडियस मालूम है 80। उसको अब हम क्या करें, पहले इसका बेस निकाल लें, क्योंकि अपने हाइपोटेन्यूज तो मालूम है। अगर ये बेस पता चल गया तो कॉस थीटा लग, कॉस अल्फा लगा देंगे। कॉस अल्फा क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो ये जो डिस्टेंस आएगा इसको निकालने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे और यहाँ पे एक लाइन खींच ली, ये देखिए ये लाइन खींची दोनों साइड मैंने। तो ये जो डिस्टेंस आएगा इसके रेडियस के जितना, इसका रेडियस 120 तो ये भी 120 आएगा, इसका रेडियस 80 है तो ये 80 हो गया। तो टोटल कितना है 360। 360 में से 120 और 80 माइनस कर देंगे तो इस ट्रायंगल का बेस आ जाएगा। तो ये बेस कितना आ जाएगा आपका 160 mm। और इसके बीच की दूरी तो हमको मालूम है, इसका रेडियस प्लस इसका रेडियस ये कितना आ जाएगा 200 mm। अब हमने देखिए कॉस अल्फा लगाया, कॉस अल्फा क्या होगा, base that is 160 upon hypotenuse that is 200। तो इससे आपका अल्फा आ गया, अल्फा आ गया आपका 36.86 डिग्री। तो ये अल्फा आपको पता चल गया है। अब ये भी एक पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है, यहां पे भी एक नॉर्मल रिएक्शन आपका लगेगा। ये नॉर्मल रिएक्शन देखिए इसके परपेंडिकुलर लग रहा है, और ये नॉर्मल रिएक्शन कहां से पास होके जा रहा है, इस वाले सिलेंडर के सीजी से पास होके जा रहा है। इसको मैंने नाम दे दिया है आर फोर। अब मैं सारे कंस्ट्रक्शन को हटा देता हूं और आपको खाली बी सिलेंडर का फ्री बॉडी डायग्राम दिखाता हूं। तो देखिए आपको इस तरीके से नजर आएगा।
तो बी सिलेंडर पे देखिए फोर फोर्स लग रहे हैं, आर वन लग रहा है, आर थ्री लग रहा है, आर फोर लग रहा है और एट्टी न्यूटन। हमको अल्फा और थीटा मालूम है, ये थीटा है और ये अल्फा है। ये सब फोर्स मिलके इसको इक्विलिब्रियम में रखे हैं, मतलब इन सारे फोर्सेस के हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम जीरो आएगा। इन फोर्सेस को देखिए मैं अलग बना लेता हूँ। ये आर थ्री बन गया, आर फोर बन गया, ये वेट 80 न्यूटन हो गया और ये आर वन, आर वन का मैग्नीट्यूड आप निकाल चुके हैं पहले 51.86 न्यूटन, तो ये यहाँ पे हम बना लेंगे। अब एंगल्स निकाल लें सबके। इसका एंगल देखिए, ये हॉरिजॉन्टल से अल्फा डिग्री, अल्फा मालूम है 36.86 और ये थीटा, थीटा भी हमको मालूम है 50.47। अब हमको क्या करना है, इनके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम करना है। तो हम क्या करें, पहले इनके कंपोनेंट बना ले। आर थ्री के देखिए मैंने दो कंपोनेंट बनाए, ये आपका कितना बना आर थ्री कॉस 36.86 और आर थ्री का मैंने दूसरा बनाया आर थ्री साइन 36.86। अब आर थ्री को हटा दिया। 51.86 के भी देखिए हमने दो कंपोनेंट बना लीजिए, ये थीटा वाला साइड है इसलिए इसको कॉस लिखेंगे, और 51.86 न्यूटन का देखिए हमने दूसरा कंपोनेंट बनाया, इसको हमने साइन लिखा। अब इसको हमने हटा दिया। अब मैं पहले इनके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम कर रहा हूं, तो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को देख रहा हूं। हॉरिजॉन्टल फोर्स कौन से, 51.86 कॉस 50.47 और आर थ्री कॉस 36.86 और इस डायरेक्शन में आर फोर है। तो देखिए इनका मैंने अलजेब्रिक सम करा, इस डायरेक्शन में लगने वालों को पॉजिटिव लिखा और इस साइड लगने वालों को नेगेटिव लिखा, इक्वल टू जीरो। अब इनके वर्टिकल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम करा, ऊपर के डायरेक्शन में जो लग रहा है उनको पॉजिटिव और नीचे के डायरेक्शन में जो लग रहा है उनको निगेटिव लिखा। तो इसका देखिए ये वर्टिकल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम इतना आपका आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे तो आपकी आर थ्री की वैल्यू आ जाएगी 20 न्यूटन और आपकी आर फोर की वैल्यू आ जाएगी 193.06 न्यूटन। तो हमने इन दो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे भी रिएक्शन निकाल लिया। अब सी सिलेंडर को देखिए, इसके लिए भी दो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है, यहाँ पे आपको रिएक्शन निकालना है। तो अब हम सी का फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे। तो सबसे पहले देखिए सी का हमने वेट लगाया, कहाँ पे लगाया, इसके सीजी पे लगाया, कैसा लगाया, वर्टिकली डाउनवर्ड लगाया। तो सी का वेट आपको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 30 न्यूटन। अब देखिए नीचे वाले सिलेंडर ने ऊपर पे आर थ्री लगाया था, तो ऊपर वाला सिलेंडर भी देखिए नीचे पे आर थ्री लगाएगा। इन दोनों आर थ्री का मैग्नीट्यूड बराबर रहेगा और डायरेक्शन क्या रहेगा, उल्टा रहेगा। अब सी पे देखिए यहाँ पे हमने क्या करा, एक रेफरेंस लाइन ले लिया, ये रेफरेंस लाइन आपको नजर आ गई। तो ये एंगल हम जानते हैं, ये एंगल अल्फा के जितना आएगा, तो यहाँ पे अल्फा कर दिया। ये, ये दोनों बराबर आएंगे, क्यों आएंगे, क्योंकि अगर ये अल्फा है तो ये अल्फा आएगा। ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कैसे हैं, करस्पॉन्डिंग, और ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कैसे हैं, ये दोनों हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल।
अब इस पर दो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है, तो एक नॉर्मल रिएक्शन देखिए मैंने इसके परपेंडिकुलर लगा दिया, ये इसके सीजी से पास होके जाएगा। तो देखिए इसको हमने सीजी से पास कर दिया, इसको नाम दिया आर फाइव, और एक नॉर्मल रिएक्शन इसके परपेंडिकुलर लगेगा, ये भी इसके सीजी से पास होके जाएगा और इसको हमने नाम दे दिया आर सिक्स। तो देखिए, देखिए नीचे वाले सिलेंडर का फ्री बॉडी डायग्राम हमने बना दिया। अब ये सारे फोर्स मिलके इसको इक्विलिब्रियम में रखें, मतलब इन सबका भी सिग्मा एच और सिग्मा we कितना आएगा, जीरो आएगा। अब देखिए इसको हम अलग से बना लेते हैं, ये अपना आर फाइव हो गया, ये अपना आर सिक्स हो गया, ये, ये, ये आर थ्री कितना है, टू हंड्रेड न्यूटन का हो गया, और ये वेट कितना है, थर्टी न्यूटन। इसके एंगल्स आप निकाल चुके हैं, अल्फा, अल्फा आपको मालूम है, अल्फा अपना कितना है, thirty six point eight six. अब इनका हमको क्या करना है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम जीरो करना है। तो पहले हम 200 न्यूटन के दो कंपोनेंट बना लें, ये थीटा वाला साइड है इसको कॉस लिख दें, और इसका दूसरा वाला कंपोनेंट बना ले परपेंडिकुलर, ये अपना हो गया 200 साइन 36.86। अब 200 को हटा देते हैं। अब हम पहले इसके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम करेंगे, तो हमने लिखा R five minus two hundred cos thirty six point eight six equal to zero. अब हम इसके वर्टिकल कंपोनेंट का अलजेब्रिक सम करेंगे, ऊपर के डायरेक्शन में पॉजिटिव लेंगे, नीचे के डायरेक्शन में लगने वाले फोर्स को नेगेटिव लेंगे। हम सिग्मा we को जीरो किए, ऊपर के डायरेक्शन में आर सिक्स लग रहा है, नीचे के डायरेक्शन में two hundred sine thirty six point eight six लग रहा है, और नीचे के डायरेक्शन में थर्टी भी लग रहा है, इक्वल टू जीरो। इन दोनों इक्वेशन को हम सॉल्व कर लेंगे तो आपकी आर फाइव की वैल्यू आ जाएगी वन सिक्सटी न्यूटन और आर सिक्स की वैल्यू आपकी आ जाएगी वन फिफ्टी न्यूटन।